आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगी liquefaction of gases. तो लिक्विफिकेशन क्या होता है? Gases को लिक्विड में कन्वर्ट करने का जो प्रोसेस होता है इसको कहते हैं liquefaction of gases. अब इनको कैसे कन्वर्ट करते हैं Gases को लिक्विड्स में? या तो हम pressure बढ़ाएंगे या फिर Temperature कम करेंगे या फिर दोनों, pressure बढ़ाएंगे और Temperature कम करेंगे तो Gases, Gases लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएंगी। अब Gases के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर होते हैं, 300 टाइम्स एक दूसरे से ये दूर होते हैं। तो अब क्या है कि जब हम इन पे pressure अप्लाई करते हैं तो ये मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब करीब आते हैं और लिक्विड में कन्वर्ट हो जाते हैं। अगर हम इसके दरमियान pressure और volume के दरमियान ग्राफ बनाएं, ठीक है, तो क्या है कि, अ, Temperature हमने कांस्टेंट रखना है। 273 केल्विन पे हमारे पास ये कर्व आएगी। अब यहाँ पे ये जो है ना, देखें यहाँ पे pressure बढ़ाने से volume कम हो रहा है, लेकिन ये वाला जो पॉइंट है इसमें Gases और लिक्विड्स दोनों इकट्ठे एग्जिस्ट करते हैं, हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि ये Gases हैं या लिक्विड्स हैं। अब 294 पे किया, फिर दोबारा से यहाँ पे करवाया, ये वाली, अ, जो, अ, अ, स्टेट आई ना, ये थोड़ी इससे कम है, ठीक है। 304 पे देखा तो ये बिल्कुल कम है, इसका मतलब है कि इस पॉइंट पे ये वाली गैस, गैस कौन सी ली थी, कार्बन डाइऑक्साइड, ये लिक्विफाई हो गई है, ठीक है, क्योंकि ये वाला कर्व बहुत कम बन रहा है। लेकिन 323 पे जब हमने इसको जो है वो pressure अप्लाई किया इस पे, तो कोई जो है वो ये, ये वाली लाइन है, इसका मतलब है Gases यहाँ पे लिक्विफाई नहीं होती। अब कौन से Temperature पे, 304 के पे कार्बन डाइऑक्साइड लिक्विफाई हुई है, इसका मतलब क्या है कि ये इस Temperature पे कार्बन डाइऑक्साइड की लिक्विफिकेशन होती है, ये गैस से लिक्विड में कन्वर्ट हो गई है। और इस Temperature को critical temperature कहते हैं, जिसमें Gases, अ, जो है वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती हैं। और critical temperature पे जो उस टाइम pressure होता है उसको क्या कहते हैं, critical pressure. और critical temperature और pressure पे जो उस टाइम गैस का volume होता है उसको critical volume कहते हैं।